दोस्तों नमस्कार, daily news current affairs analysis में आप सभी का स्वागत है। तो आज के हम लोग देखते हैं इंपॉर्टेंट currentaffairs जो आपके यूपीएससी, यूपीपीएससी व अन्य कोई भी competitive एग्जाम जहां proper news currentaffairs analysis पूछा जाता है, उसके लिए ये आपकी क्लास बहुत ही उपयोगी होती है। तो आइए हम लोग आज के currentaffairs को देखते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट currentaffairs हैं जो सुर्खियों में बने हुए हैं और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, लेकिन उसके पहले आप लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। जैसे ही कोई वीडियो आ, अपलोड होगा तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नीचे अपना कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे के जाइएगा, वीडियो आपको कैसे और क्या किया जाना चाहिए। तो इस, इसमें पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि चर्चा में रहने वाला विरासत के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट, इसके पहले चरण का आयोजन 16 दिसंबर 2022 से लेकर 30 दिसंबर 2022 के मध्य हुआ। अगला है दूसरे चरण का आयोजन 3 जनवरी 2023 से लेकर 17 जनवरी 2023 के मध्य कहां, नई दिल्ली में हुआ। अगला, इस फेस्टिवल का आयोजन संस्कृत मंत्रालय के द्वारा कराया जा रहा है। तो तीन स्टेटमेंट आपके सामने हैं। अब आप, आपने क्वेश्चन भी देख लिया होगा, अपना आंसर भी लगा लिया होगा। अब बात करें, यहां देखिए विरासत, तो आपको लगेगा कि ये विरासत कोई संस्कृत मंत्रालय की पहल होगी, जैसे आप धरोहर विरासत की चर्चा पर चर्चा करते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तब ये क्वेश्चन को गलत कर देंगे, क्योंकि ध्यान दीजिएगा जो विरासत पहल है ये किस मिनिस्ट्री की है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल। किस मिनिस्ट्री के है? Ministry of textile, ministry of textile. इसी को किस नाम से जाना जाता? वस्त्र मंत्रालय। किस, कौन सा मंत्रालय? वस्त्र मंत्रालय की पहल है। तो यहां पर तीसरा स्टेटमेंट क्या हो जाता है? तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता। इसमें भारत के जो प्रसिद्ध, प्रसिद्ध जो आ, स्थान विशेष के जो वस्त्र उत्पाद हैं उसको क्या किया जाएगा, जो अभी अमृत काल मनाया जा रहा है उसके दौरान इसको प्रदर्शित करने की क्या दिखाने, दिखाए जाने को इसमें आ, दिखाए जाने को लेकर इस त्योहार का आयोजन किया जा रहा है। तो यहाँ तीसरा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। बाकी दूसरा और पहला स्टेटमेंट क्या है? सही है। और इसी को ध्यान में रखते हुए विरासत प्रोग्राम को शुरू किया गया, जिसका पहला फेज कब से कब के बीच हुआ, तो ये 16 दिसंबर, ये डेट भी ध्यान रखिएगा, ऐसे स्टेटमेंट आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो 16 दिसंबर 2022 से लेकर 30 दिसंबर 2022 के बीच हुआ। और दूसरा फेज ये कब हुआ, तो ये 3 जनवरी से इसीलिए चर्चा में बना क्योंकि 3 जनवरी से इसका शुभारंभ हो चुका है, यानी आज के ही दिन से। तो 3 जनवरी दो हजार 23 से लेकर 17 जनवरी 2023 के मध्य होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तीन है गलत, तो जिनमें जिनमें तीन है उसको काट दीजिए, ए भी कट गया, ए भी कट गया, तो पहला वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, क्योंकि पूरे भारत में आप देखोगे, भारत में विविधता केवल भौगोलिक स्तर पर नहीं है, बल्कि खान पान, रहन सहन, पहनावा ओढ़ावा, इन सबको लेकर भी क्या है, डाइवर्सिटी, विविधता पाई जाती है। इसीलिए भारत को क्या कहा जाता, विविधता में एकता वाला देश के नाम से जाना जाता है। उसी विविधता को लेकर भारत में जो महिलाओं के द्वारा विभिन्न प्रकार की साड़ियां पहनी जाती हैं, वो अलग-अलग नामों से यानी अपने स्पेशल क्वालिटीज के लिए जानी जाती हैं। जैसे महेश्वरी मध्य प्रदेश में जाओगे तो चंदेरी महेश्वरी साड़ी, ऐसे तमिलनाडु में कांचीपुरम साड़ी, ऐसे बनारसी साड़ी, न जाने कितनी वैरायटी की। तो इसमें कुछ प्रमुख जो साड़ियां हैं भारत की प्रसिद्ध हैं, उनको हमने यहाँ कवर किया। और यहाँ कवर करने का मतलब था कि ये आपका जो अभी पीछे वाला विरासत अभियान हमने आपको बताया, उसमें इन साड़ियों को भी प्रदर्शित करने की यानी कोशिश की गई थी, ताकि भारत की जो आ, प्रमुख या प्रसिद्ध साड़ियां हैं उनमें इससे जो आ, लगे हुए लोग हैं उनको रोजगार अच्छे से मिल सके। तो इसमें पहली है कौन, ये क्वेश्चन दूसरा क्या पूछ रहा, निम्नलिखित में से कौन युग्म सही सुमेलित है। पहला दिया गया पोचमपल्ली साड़ी तेलंगाना की है क्या, अगला अरनी सा अन्नी अन्नी सिल्क साड़ी तमिलनाडु की है क्या, अगला करवत कठी, करवत कठी साड़ी महाराष्ट्र की है क्या, अगला जांगली जांगला सा, आप जैसे ही उत्तर प्रदेश की सुने होंगे कि बनारसी साड़ी, वैसे कौन सी है, जांगला साड़ी उत्तर प्रदेश की है क्या, अगला तंगालिया साड़ी गुजरात की है क्या, अगला फूलकारी साड़ी आंध्र प्रदेश की है क्या। अब आपको बताना है कि इसमें कितने कितने युग्म सही सुमेलित हैं, कितने युग्म सही सुमेलित हैं, और यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे जाते रहेंगे। ध्यान दीजिएगा मित्रों, पोचमपल्ली पूछे तो ये तेलंगाना, याद कर लीजिए, पोचमपल्ली साड़ी कहाँ की है, तेलंगाना की। अन्नी सिल्क पूछे, बाकी तो आप जानते हो कांचीपुरम, हमने यहां पर उनको उठाया जिससे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, जहां पर आप कंफ्यूज होके क्वेश्चन गलत कर सकते हैं। तो अन्नी सिल्क साड़ी पूछे तो ये तमिलनाडु की है, ये भी सही सुमेलित है। करवत कठी, ध्यान दीजिएगा, महाराष्ट्र में एक पैठनी, महाराष्ट्र की एक और ध्यान रखिएगा पैठनी, और दूसरी कौन, करवत, करवट, करवट कठी, कौन सी करवट कठी, तो ये कहाँ की है, करव, करवत कठी और पैठनी दोनों महाराष्ट्र की साड़ी हैं, और जांगला ये उत्तर प्रदेश की है। यहां पर आप गलती कर दोगे, आपको लगेगा कि जांगला का नाम तो उत्तर प्रदेश में मैंने सुना ही नहीं, लेकिन याद रखिए जांगला साड़ी कहाँ की है, ये उत्तर प्रदेश, ये भी सही है। तंगालिका, तंगालिका कहाँ की है, गुजरात की। पटोला, यहीं पर गुजरात की एक और याद रखिएगा पटोला। अगला कौन, जामधानी, जामधानी, पटोला जामधानी, पटोला जामधानी।
ये कहाँ की है? तो ये गुजरात की है। अगला फूलकारी, ये है गलत, क्योंकि फूलकारी आंध्र प्रदेश की नहीं है। ये कहाँ की है? फूलकारी पंजाब की है। फूलकारी मित्रों कहाँ की है? पंजाब की। तो कितने युग्म सही सुमेलित हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, यानी इसमें आंसर क्या हो जाएगा भाई? इसका आंसर सी वाला हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर सी हो जाएगा। हमने बताया, एक बार फिर से रिवाइज करवाते, पोचमपल्ली पूछे तो तेलंगाना, अरनी सिल्क पूछे तो तमिलनाडु, करवत कठिवा पैठनी पूछे तो कहाँ की? महाराष्ट्र की, जांगला पूछे तो यूपी की, तंगालिका पूछे तो गुजरात की, तंगालिका पूछे तो गुजरात की, और गुजरात की ये पटोला, कौन सी? तंगालिका पटोला, ये पूछे कहाँ की? गुजरात की। जामधानी पूछे तो कहाँ की? गुजरात की। फूलकारी कहाँ की है? तो ये फूलकारी कहाँ की जाती है? तो आप कहेंगे पंजाब। फूलकारी कहाँ की जाती? पंजाब। लेकिन कलमकारी पूछे, ध्यान दीजिएगा मित्रों, कलमकारी पूछे, फूलकारी पंजाब की है, लेकिन कलमकारी पूछे तो आंसर क्या लगाओगे? आप कहोगे सर कलमकारी कहाँ की है? तो ये कलमकारी आंध्र प्रदेश। कलमकारी कहाँ की लगाओगे? कलमकारी पूछे तो आंध्र प्रदेश। तो इतनी बातें आप ध्यान रखिएगा। बाकी आप जानते हो ये जाम वो आ, जो लखनऊ में होती हैं या बनारसी, चंदेरी, महेश्वरी, तो हमने जीआई टैग में बाकी चीजें बहुत सारी आपको जीआई टैग में भी बताई थी, तो वहां से भी आप आगे ध्यान रखिएगा। तो यहां पर आपका सही आंसर क्या? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है। तीन आपका, अब आप कहेंगे सर ये तो आपने खनिज को कहां से उठा लाए, ध्यान दीजिएगा, ये पहले क्वेश्चन आप रीड कर लीजिए, फिर आगे हम बात करते हैं। मैंगनीज की खाने दूसरी तरफ राज्य। अब यहां मैंगनीज की खाने आप देखोगे कि आपका जो एक current affairs का प्रॉपर न्यूज एनालिसिस होता है, इसमें जो चीजें करंट में बनी होती उसी से रिलेटेड स्टेटिक वाला भी शामिल किया जाता है। मित्रों विश्वास करिए एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो पहला बालाघाट मध्य प्रदेश में है क्या, यानी मैंगनीज की खाने हम क्या, यानी लोहा कोयला इत्यादि याद कर लेते हैं, लेकिन इनको नजरअंदाज कर देते हैं। और ये आपका जो यहां हमने उठाया है क्वेश्चन, ये जो आपकी एनसीईआरटी में मानचित्र बना है उससे हमने यहां उठाने की कोशिश की। तो मैंगनीज, मैंगनीज की खाने यानी बालाघाट क्या ये मध्य प्रदेश में है क्या? अगला बोनाई उड़ीसा में है क्या? बेलारी कर्नाटक, भंडारा महाराष्ट्र। इनको सूची एक को सूची दो से सुमेलित करवाना है और सही आंसर का चुनाव करना। तो यहां पर वन के सामने ए आएगा, दो के सामने बी आएगा, तीन के सामने सी आएगा, चार के सामने डी आएगा, यानी one A B C D A पहले से सुमेलित है, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला। याद रखिए अभी चर्चा में क्यों बन गया, तो ये एक आपकी कौन है? मैंगनीज और इंडिया लिमिटेड, ये क्या करती है? ध्यान दीजिएगा, ये लार्जेस्ट, लार्जेस्ट, लार्जेस्ट किसकी? तो मैंगनीज, लार्जेस्ट मैंगनीज का उत्पादन भारत में करती है। तो इसके द्वारा भारत में सर्वाधिक मात्रा में किसका उत्पादन किया जाता है? मैंगनीज का उत्पादन किया जाता।
नाम क्या है कंपनी का? Manganese ore India limited company, ये मिनी रत्ना कंपनी है। ध्यान दीजिएगा, मिनी रत्ना कंपनी, वो भी जो श्रेणी वन आती है, इसमें दो है मिनी रत्ना में, श्रेणी वन व श्रेणी टू, तो उसी में मिनी रत्ना श्रेणी वन की कंपनी है। और इसके द्वारा भी चर्चा में ये बनी क्योंकि इसका जो प्रोडक्शन रहा है ये काबिल तारीफ रहा, बहुत अच्छे से प्रोडक्शन किया गया। अब बात करें मैंगनीज का उत्पादन में कौन-कौन से प्रमुख राज्य हैं, तो राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, आंध्र प्रदेश है। तो ये जो बेल्ट है मध्य प्रदेश या अब उसके आसपास वाले क्षेत्रों में, इनके द्वारा प्रमुख रूप से मैंगनीज का उत्पादन किया जाता है। अब यहाँ बालाघाट, इसके लिए मैंगनीज उत्पादन के लिए बालाघाट भी ध्यान रखिएगा मैंगनीज के लिए, तो मध्य प्रदेश का बालाघाट, मध्य प्रदेश के बगल महाराष्ट्र का भंडारा, महाराष्ट्र का भंडारा यानी बा भा, ऐसे याद रखिए, दिमाग में बैठाइए, बालाघाट मध्य प्रदेश का, भंडारा महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र के नीचे उतरोगे कर्नाटक, कर्नाटक का बेलारी, कौन लारी? बेलारी, कर्नाटक का बेलारी। और उसके बाद उड़ीसा, उड़ीसा का ये आप मिस कर सकते हो बोनाई, बोनाई कहाँ है? उड़ीसा। तो दिमाग में मानचित्र में बैठाइए, मध्य प्रदेश का बालाघाट, उसके बाद महाराष्ट्र का भंडारा, और महाराष्ट्र के बाद कर्नाटक का कौन? बेलारी, कर्नाटक का बेलारी, और बेलारी के बाद बोनाई, उड़ीसा का बोनाई। ये सब किसके लिए जाने जाते हैं? ये मैंगनीज उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। जब भी आप बैठिए तो ऐसे दिमाग में आपके चलनी चाहिए कि मैंगनीज की खाने कहां कहां पर पाई जाती हैं, तो दिमाग में चलना चाहिए। कौन? मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश का, अब आपको आना चाहिए मध्य प्रदेश का कौन सा? बालाघाट, मध्य प्रदेश का बालाघाट, महाराष्ट्र का भंडारा, मध्य प्रदेश का बालाघाट, महाराष्ट्र का भंडारा, कर्नाटक का बेलारी, उड़ीसा का बो नाई, उड़ीसा का बोनाई। पूरा संगीत बना लो, पूरा इतनी बार रिवीजन कर लो कि दिमाग में बैठ जाए। तो ये खाने किसके लिए? मैंगनीज उत्पादन के लिए जानी जाती हैं। इनमें से चाहे कोई आ जाए, मध्य प्रदेश का बालाघाट, महाराष्ट्र का भंडारा, कर्नाटक का बेलारी, उड़ीसा का कौन? बोना, कौन सा? बोनाई, उड़ीसा का बोनाई। और उड़ीसा का एक और ध्यान दीजिएगा, केंदुझार, केंदुझार भी उड़ीसा की किसके लिए जानी जाती है? तो उड़ीसा की केंदुझार मैंगनीज उत्पादन के लिए जानी जाती। तो बोनाई के साथ उड़ीसा की एक और लिख लो, केंदुझार, उड़ीसा की कौन? केंदुझार। उड़ीसा की केंदुझार किसके उत्पादन के लिए जानी जाती है? तो मैंगनीज उत्पादन के लिए जानी जाती। ये प्रमुख केंद्र हैं जो मैंगनीज उत्पादन के लिए क्या हैं? प्रसिद्ध हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन चौथा आपके सामने है कि दो जनवरी 2013 को लॉन्च की गई। कौन स्मार्ट योजना के संदर्भ में क्या सही है? अभी कौन सी योजना शुरू की गई? स्मार्ट। अब आपको लगेगा कई लोग क्या स्मार्ट स्मार्ट के चक्कर में स्मार्ट सिटी ही लगा देंगे, तो ये ध्यान दीजिएगा ये कौन सी, यहाँ ए से आपका क्या है? आयुर्वेदा। यहाँ ए से क्या उठा लीजिए? आयुर्वेदा, यानी भारत में आयुर्वेदा पर रिसर्च करने के लिए, उसका विकास करने के लिए, रिसर्च आयुर्वेदा से संबंधित ज्ञान विज्ञान को प्रमोट करने के लिए, विश्व के अन्य लोगों को आकर्षित करने के लिए, इन सबके होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए जो स्कीम अब लॉन्च की गई उसी का नाम क्या है? इसी का नाम स्मार्ट योजना है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यह यानी दो, एक तो ये याद रखिएगा, ये आयुर्वेदा के अंतर्गत दो शिक्षण संस्थान है, एक को कहा जाता है एनसीआईएसएम और दूसरे को सीसीआरएएस कहा जाता। तो ये एनसीआईएसएम और सीसीआरएएस इन दोनों के द्वारा शुरू किया गया और नाम से ही पता इसका संबंध किससे है? आयुर्वेदा से है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कई लोग क्या करते, ऑप्शन नहीं देखते, पहले से एक पैटर्न पे वो आंसर कर रहे होते, उनमें लगता सी एक दो तो दोनों सही होगा, लेकिन अब पीछे से ऐसे घुमा रहा तो हमने भी ऐसे स्टेटमेंट डाले हैं, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? डी वाला, यानी दोनों स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है। यहां ध्यान दीजिएगा, आयुर्वेद, आयुर्वेद, आयुर्वेद भारत में आयुर्वेद को बढ़ावा देने के लिए अभी एक संस्थान भी स्थापित किया जाएगा। आपने देखा होगा आयुर्वेद के लिए, वेद के लिए पीछे का अगर करंट रिवाइज करें तो इसका विश्व आयुर्वेद कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? क्या पूछा जाए? विश्व आयुर्वेद कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये कहाँ किया गया? गोवा में किया गया। और यहीं पर गोवा में यानी आयुर्वेद से संबंधित इंस्टीट्यूट की स्थापना की जाएगी। आयुर्वेद से संबंधित इंस्टीट्यूट कहाँ होगा? यानी गोवा में। और इसके बाद यूपी के गाजियाबाद में, यूपी के गाजियाबाद में तीन इंस्टीट्यूट स्थापित होंगे। ये यूपी वाला भी ध्यान रखिएगा, यूपी के गाजियाबाद में यूनानी इंस्टीट्यूट की स्थापना होगी। कौन सी? यूनानी इंस्टीट्यूट की स्थापना होगी। कौन सी यूनानी? और दिल्ली में पूछा जाए, नई दिल्ली में कौन सा इंस्टीट्यूट बनेगा? तो ये होम्योपैथी। कौन सा? होम्योपैथी। कौन सा? होम्योपैथी। तो तीन इंस्टीट्यूट हमने बताया। इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा पूछे तो ये गोवा में स्थापित होगा। इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी पूछे तो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में स्थापित होगा। इंस्टीट्यूट ऑफ कौन? होम्योपैथी पूछे तो नई दिल्ली में। और ये 11 दिसंबर अभी जो आ, मोदी जी के द्वारा इन तीनों का शिलान्यास किया गया है। और ध्यान दीजिएगा, और इस बार की जो विश्व आयुर्वेदा कांग्रेस का आयोजन किया गया वो कहाँ किया गया? ये किया गया है गोवा में। इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का निर्माण किया जा रहा है। अब ये कहा गया कि दिसंबर इस चर्चा में क्यों आया? क्योंकि ये कहा गया दिसंबर 2023 तक ये बनकर क्या हो जाएगी, यानी बनकर तैयार हो जाएगी, बनकर तैयार हो जाएगी। इसलिए ये क्या हो गया, चर्चा में आ गया। चार ऑप्शन है, कोच्चि, अगला कोलकाता, अगला नागपुर, अगला चेन्नई। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कोलकाता। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कोलकाता। और कोलकाता में भी कौन सी नदी? हुगली नदी। कौन सी नदी? हुगली नदी। नदी पूछे तो हुगली नदी पर भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का निर्माण किया जा रहा है। कहां? कोलकाता, हुगली नदी। राज्य पूछे तो ये पश्चिम बंगाल, राज्य पूछे तो पश्चिम बंगाल। और मेट्रो सिटी पूछे, मेट्रो सिटी कहां बन रही? तो मेट्रो सिटी यानी ये मेट्रो सिटी पूछे तो ये मेट्रो सिटी के लिए कौन? कोच्चि। कौन? कोच्चि। यानी मेट्रो सिटी पूछे तो कौन सी? कोच्चि। अंडर वाटर मेट्रो पूछे तो ये कोलकाता। और नागपुर में ध्यान दीजिएगा अभी कौन सा, तो नागपुर में कौन, यानी एक Indian Congress, Indian science, Indian science Congress का आयोजन हो रहा है, इंडियन साइंस कांग्रेस का आयोजन। और इसमें एक चीज कल हमने आपको जल्दबाजी में उल्टा बता दिया था, उसको जो लोग पीछे के वीडियो देख रहे हैं सही कर लीजिएगा, यानी उसमें जो क्वेश्चन था उसको सही कर लीजिएगा। तो इसका क्या हो जाएगा? इंडियन साइंस कांग्रेस ये कौन सी नंबर की है? 108वीं नंबर की है। और 108वीं नंबर की इंडियन साइंस कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जा रहा? नागपुर में किया जा रहा है, नागपुर में किया जा रहा है। और ध्यान दीजिएगा, पहली पहली अगर पहली पूछे इंडियन नेशनल कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ, तो 1914 को कहाँ हुआ था? कोलकाता। और इसी में हमने पहली को क्या बता दिया था? नागपुर, उसको सही कर लीजिएगा। और अब वाली दिल्ली बता दिया था, तो अब वाली कहाँ? नागपुर में हो रही है। और 1914 में कहाँ हुई थी? तो ये कलकत्ता में हुई थी। कहाँ हुई थी? कलकत्ता में पहली हुई थी 1914 में। तो इस बात का भी ध्यान रखिए, इस बार की 108वीं है। और इसकी थीम क्या है? कमेंट बॉक्स में आप थीम को क्या लिख दीजिए, इसकी थीम क्या है। इस बार की थीम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें महिला सशक्तिकरण को भी शामिल करते हुए समावेशी विकास को सुनिश्चित करने का इस बार थीम में प्रयास किया गया है। तो आप थीम हम कल बता चुके, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि इसकी थीम क्या है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किस मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला चैलेंज को शुरू किया गया? किस मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला चैलेंज को शुरू किया गया? इसका आंसर आप लोग बताइए, किस मंत्रालय के द्वारा, कौन सा प्रज्वला, किस मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला, प्रज्वला किस मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला चैलेंज को शुरू किया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने है, चार ऑप्शन आपके सामने है, आंसर बताइए। तो एक है शिक्षा मंत्रालय, एक कौन है? शिक्षा मंत्रालय है। अगला कौन सा है? ग्रामीण विकास मंत्रालय। अगला कौन सा है? रक्षा मंत्रालय। अगला कौन? सूचना एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय। अब इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग भी आंसर सोच लिए होंगे, इसका सही जवाब होगा ग्रामीण विकास मंत्रालय।
ग्रामीण विकास मंत्रालय। तो इसमें ग्रामीण विकास के स्तर पर नए आइडियाज आए, लोगों के द्वारा अपने आइडियाज शेयर किया जाए। तो एक चैलेंज का मतलब क्या हुआ, इसमें एक प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है जिसमें आपको क्या करना होता, अपने आइडियाज भी शेयर कर सकते हो, साथ में जो प्रतियोगिता होती है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। कुल मिला के जागरूकता एक प्रकार का अभियान है। तो ये प्राजोला चैलेंज पूछा जाए तो ये किस ग्रामीण विकास मंत्रालय का है, ग्रामीण विकास मंत्रालय का है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला, हाल ही में लॉन्च किया गया उत्कर्ष 2.0 का संबंध क्या है? ध्यान दीजिएगा, 2019 से लेकर 2022 तक पहले फेज में यानी जो लॉन्च किया गया ये क्या था, उत्कर्ष। तीन सालों के लिए लॉन्च किया गया और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, आरबीआई के द्वारा। आरबीआई क्या करता है, निगरानी मॉनिटरिंग करने के लिए आरबीआई द्वारा किसके लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए किसको लॉन्च किया गया था, तो आरबीआई के द्वारा मॉनिटरिंग करने के लिए पहले फेज में उत्कर्ष 1.0 जिसे उत्कर्ष नाम दिया गया उसको लॉन्च किया गया। तो उत्कर्ष का संबंध आपका समझ में आ चुका होगा। आरबीआई बोले तो बैंकिंग क्षेत्र में, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बैंकिंग। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बैंकिंग हो जाएगा। सही जवाब क्या हो जाएगा, बैंकिंग। अब ये चर्चा में क्यों बन गया, क्योंकि 2022 से लेकर 2025 तक अगले तीन सालों के लिए मॉनिटरिंग करने के लिए फिर से आरबीआई के द्वारा उत्कर्ष 2.0 को लॉन्च किया गया है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए ऑप्शन। क्लियर। अगला, अगला क्वेश्चन है आठ नंबर क्वेश्चन, 30 दिसंबर 2022 को अल्माटी, कहां अल्माटी कजाकिस्तान में है, संपन्न फाइड यानी F I D E world blitz शतरंज चैंपियनशिप के महिला वर्ग का खिताब कोनेरू हम्पी को प्राप्त हुआ। तो आंसर है कि कोनेरू हम्पी के द्वारा कौन सा मेडल जीता गया, तो ये क्या गोल्ड मेडल जीता गया, स्वर्ण पदक, कांस्य पदक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, रजत। कोनेरू हम्पी का ध्यान रखिएगा, रजत पदक जीता गया। और यही कजाकिस्तान की एक महिला प्लेयर, कजाकिस्तान की एक महिला प्लेयर के द्वारा कौन सा, तो ये स्वर्ण पदक जीता गया है। उनका नाम क्या है, आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि उस महिला का नाम क्या है प्लेयर का, जिसके द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया। और ये कोनेरू हम्पी को कौन सा रजत पदक प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन है, Luiz Inacio Lula da Silva के द्वारा तीसरी बार, एक दो नहीं तीसरी बार के रूप में किस देश के, किस देश में शपथ ली गई है राष्ट्रपति के रूप में। तो ये तीसरी बार कौन नाम है, लुइज। ये नाम अपनी कॉपी में भी ऐसे लिखते चलिए तभी याद होगा। लुई एनासियो, कौन सा, Luiz Inacio, Luiz Inacio Lula, Luiz Inacio Lula da Silva, Luiz Inacio, Luiz Inacio Lula da Silva ये तीसरी बार लग, ये तीसरी बार कहां के राष्ट्रपति बने हैं, तो ध्यान दीजिएगा, ये कहाँ के राष्ट्रपति बने हैं? ब्राजील। कहाँ के राष्ट्रपति बने हैं? ब्राजील। तो ये आंसर क्या हो जाएगा? ब्राजील। आंसर क्या हो जाएगा? ब्राजील। कहाँ के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये ब्राजील के राष्ट्रपति बने हैं। कहाँ के राष्ट्रपति बने? ब्राजील के बने हैं। अगले क्वेश्चन की चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने 10 नंबर है, ये भी मजेदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते ही आते हैं। पर्यावरण प्रभाव आकलन, जिसे क्या कहा जाता? इन्वायरमेंट, जिसे क्या कहा जाता? Environment, environment impact, environment impact assessment, assessment. ये आपका ध्यान दीजिएगा। मान लो कोई आपकी कोई भी इंडस्ट्री लगाते हो तो इंडस्ट्री लगाने से पर्यावरण को कितना नुकसान होगा उसके संबंध में जो आकलन किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है, उसी को पर्यावरण प्रभाव आकलन कहा जाता। और इसका जो नियम है पर्यावरण प्रभाव रूल्स, ये कब आया? 2006 में। या ध्यान दीजिएगा, ये रूल्स कब आया? 2006 में लाया गया है। जिस और एक किसके अंतर्गत आता है? पर्यावरण प्रभाव आकलन जो किया जाता है, इसी रूल्स में अभी 2021 में क्या किया गया? संशोधन भी किया गया। तो अब आपका पूछेगा पर्यावरण प्रभाव आकलन आखिरकार वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत जारी किया गया क्या, या वन संरक्षण अधिनियम 1980, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, वायु प्रदूषण एवं निवारण नियंत्रण अधिनियम 1981, किस अधिनियम के अंतर्गत इसे जारी किया गया? तो इसका सही जवाब क्या होगा? अगर आप वन संरक्षण सोच रहे हो कि पेड़ पौधों को नुकसान होता है तो ये होगा जी नहीं, पर्यावरण किसको? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? यानी सी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत पर्यावरण प्रभाव आकलन किया जाता है। पर्यावरण प्रभाव आकलन का मतलब हुआ कि आप जो भी इंडस्ट्री या उद्यम लगाने जा रहे हो, लगाने के पहले मूल्यांकन किया जाएगा कि आखिरकार उससे कितना पर्यावरण को प्रभाव यानी नुकसान होने वाला है। इसी को पर्यावरण प्रभाव आकलन के नाम से जाना जाता। अब खटा कल वाले क्वेश्चन का तेजी से हम लोग करते हैं रिवीजन। नेशनल कैंसर ग्रिड के संदर्भ में बताना था क्या सही, 2012 में सृजन हुआ सही है, संपूर्ण भारत में कैंसर केयर के लिए एक समान मानदंड स्थापित करता सही है, या एक वायरस जनित बीमारी जी नहीं, ये जो अनियंत्रित कोशिका के विभाजन से होता, तो इसका सही आंसर एक दो सही था। अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो की ओर चलते हैं। नाभिकीय ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए भारत किसके साथ सिविल न्यूक्लियर समझौता किया है? जापान भी है, ग्रेट ब्रिटेन भी है, बांग्लादेश भी, वियतनाम, तो इसका उपरोक्त सही आंसर सही था। अगले क्वेश्चन की चलते हैं। भारत के द्वारा नेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स कब? तो 2018 में घोषित किया गया। अब 2023 से पूछे तो कौन सा ईयर है? International, international, international year of, international year of millets घोषित किया गया। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स कब? 2023 में घोषित किया गया। तो ये 23 वाला भी और भारत का भी 18 वाला ध्यान रखिएगा। अगला है कौन से युग्म इसमें सही सुमेलित है? National defence academy Pune Maharashtra, बिल्कुल सही था। defence, defence कौन सा? Defence, defence Defence services, defence services staff, defence staff services staff college Wellington Kerala, ये सही था। National police training academy Hyderabad, ये भी सही। तो इसमें तीनों स्टेटमेंट सही थे, यानी सी आंसर होगा। अगला पांच, अगला कौन है? दिसंबर 2022 में जीएसटी राजस्व संग्रह कितना हुआ? एक लाख उनचास हजार पांच सौ सात करोड़। कितना? एक लाख उनचास हजार पांच सौ सात करोड़। अगला है इसरो के द्वारा scientific exploration mission technology demonstration mission and human space flight programme Gaganyaan ये कब लॉन्च किया जाएगा? तो इसका सही जवाब था 2024। अगला क्वेश्चन, 3 जनवरी 2023 को आयोजित 108वीं इंडियन साइंस कांग्रेस के संदर्भ में क्या सही? 2023 में इसका आयोजन नई दिल्ली में होगा, जी नहीं, कहां होगा? ये नागपुर। तो पहला स्टेटमेंट क्या है? गलत, तो इसको काट दीजिए। 2023 में इसकी थीम क्या है? Science and technology for sustainable development, science and technology for sustainable development with women empowerment, ये है सही। अगला, पहली बार इसका 2014 में, वो 1914 में कोलकाता में हुआ था, ये भी सही। तो दो, ये यहां पर दो और तीन स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? सही। अगला, भीम यूपीआई के संदर्भ में क्या सही था? एनपीसीआई के द्वारा विकसित किया गया, सही है। 2016 में लॉन्च किया गया, सही है। भूटान इसे पहली बार अपनाया, ये भी सही। तो इसका आंसर हो जाएगा कौन? सभी। अगला, नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम के तहत बेस्ट टू एनर्जी प्रोग्राम के लिए मिनिस्ट्री कौन सी? नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। अगला, पीएम विकास का संबंध उस्ताद योजना जो चल रही थी हुनर अल्पसंख्यकों को सिखाने के लिए, तो उसी को विकास अब नाम दिया गया, तो इसका कौन मंत्रालय हो जाएगा? अल्पसंख्यक मंत्रालय। निम्नलिखित में से किनका संबंध एमएसएमई से है? उद्यम पोर्टल ये भी सही है, चैंपियंस पोर्टल ये भी सही है, संबंध ये भी सही है, समाधान ये भी सही था, ट्रेड्स ये भी था, इसके बाद गवर्नमेंट ई मार्केट ये भी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 सभी सही है। अगला, ई श्रम पोर्टल की नोडल एजेंसी कौन है? तो ये श्रम एवं रोजगार मंत्रालय, पहला सही था। अगला, जल संभर विकास कार्यक्रम किसकी क्रिया को कौन क्रियान्वयन करता है? तो पहला वाला आंसर था भूमि संसाधन विकास विभाग। अगला कौन सही युग में बताना था? तो ये भी आप national national aquifer imaging mapping, ये कौन? सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड, ये सही है। पर ड्रॉप मोर क्रॉप कृषि एवं किसान कल्याण विभाग। सुजलाम सुफलाम अभियान गुजरात का था। मिशन काकती तेलंगाना, नीरू चेतु आंध्र प्रदेश, जल जीवन हरियाली बिहार, और जल ही जीवन तो ये राजस्थान, जल ही जीवन है, ये कहाँ? हरियाणा की थी। और उसके बाद आपका स्वावलंबन राजस्थान की, और ये इसमें सभी युग में क्या है? सही सुमेलित है, तो ये आप सारे जान चुके हैं। अगला, अटल भूजल योजना जो विश्व बैंक के द्वारा समर्थित है, भारत के कितने? तो ये 7 राज्यों में शुरू है, और 7 राज्यों में हमने बताया था हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उसके बाद गुजरात, गुजरात के बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद एमपी, एमपी के बाद यूपी, कर्नाटक, ये सात राज्य हैं जहां पर कौन, तो अटल भूजल योजना चल रही, जो भारत के स्ट्रेस्ड वाले, वाटर स्ट्रेस्ड वाले राज्य। हमने कहा था जल दबाव क्षेत्र तब घोषित किया जाता जब 1700 क्यूबिक प्रति मीटर प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता किसी क्षेत्र में इससे कम हो जाती, तो इसी को जल दबाव क्षेत्र घोषित किया जाता है। तो ये पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन हमने क्या जो कल के थे उसको भी रिवाइज कर दिए। तो आज के दस क्वेश्चन, एक क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर देके जाइएगा। अगली क्लास में फिर तब मिलेंगे। कल क्लास लाइव आपकी होगी आठ बजे, आठ बजे सभी लोग आ जाइएगा, तो आठ बजे आपकी लाइव क्लास होगी। आठ से नौ हम करंट का निपटारा करेंगे। और इसी के साथ आप लोगों को एग्जाम टीम की तरफ से अब आखिरी में कौन आर ओ आर ओ का जो आ, टेस्ट है वो लॉन्च कर दिया गया। बीस टेस्ट, बीस टेस्ट जीएस के और बीस टेस्ट हिंदी के आपके आ, आ, एक टेस्ट हो भी चुका, आप टेस्ट देख लीजिए। और जो लोग इच्छुक हैं निन्यानवे रुपये मात्र रखा गया है, जिसमें पीडीएफ बहुत सारी अन्य चीजें आपको जो ज्वाइन करते हैं उनको उपलब्ध करवाई जाती हैं। तो जो लोग इच्छुक हैं जरूर ज्वाइन करें। निन्यानवे रुपये कुछ भी नहीं होता है, और निन्यानवे इसलिए रखा गया क्योंकि आप तनिक सीरियस होकर टेस्ट दें तो आप एक बार उसको ज्वाइन करिए करके तो देखिए तो कि निन्यानवे रुपये में आपको इतना कंटेंट मिल जाएगा कि आप सोच नहीं पाएंगे। और यकीन मानिए एग्जाम में क्वेश्चन पीसीएस, आरओ, आरओ, खंड शिक्षा अधिकारी तीनों में उस टेस्ट से मिलने वाले हैं। तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर, ये देखो एक नंबर यहां दिया है तिहत्तर ग्यारह सत्रह अड़तालीस अट्ठासी या फिर double nine one nine six nine eight one four six, इन दो में से किसी भी नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आपको जैसे आपको पेड ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा, जिसमें आप अपना मूल्यांकन भी कर पाएंगे कि आप कितना सही करते हैं कितना गलत करते हैं, तो सब कुछ वहां आपको यानी बताया जाता है। ठीक, इसी के साथ क्लास यहीं एंड करते हैं, कल फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।